बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी मैम ज्योति सेंगर। आज हम कक्षा एक हिंदी का दसवां चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं बच्चों। आप भी मेरे साथ बुक खोलिए और नंबर कक्षा एक का दसवां चैप्टर निकालिए। चैप्टर का नाम है बच्चों एस्किमो। कक्षा एक हिंदी का दसवां चैप्टर। चैप्टर का नाम है एस्किमो। प्रस्तावना में है बच्चों, इस पाठ में एस्किमो के रहन सहन के बारे में बताया गया है। किस प्रकार वे कड़ाके की ठंड में अपने आप को सुरक्षित रहते हैं। सर्दी के दिन थे, बाहर तेज और ठंडी हवा चल रही थी। सभी विद्यार्थी मोटे ऊनी कपड़े पहने हुए थे, लेकिन फिर भी ठंड से कांप रहे थे। विद्यालय में पढ़ाई चल रही थी। उसी समय भूगोल पढ़ाने वाले अध्यापक कक्षा में आए। बच्चों, सर्दी के दिन थे, बाहर बहुत ठंडी चल रही थी। सभी बच्चे मोटे और ऊनी कपड़े पहने हुए थे। तभी भूगोल पढ़ाने वाले अध्यापक कक्षा में आए। कार्तिक ने कहा, गुरुजी, आज तो बहुत सर्दी है, कपकपी छूट रही है। अध्यापक बोले, तुम इतनी सी सर्दी से घबरा गए? दुनिया में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बर्फ़ भर, वर्ष भर बर्फ़ के घरों में रहते हैं। अध्यापक ने बच्चों से कहा, तुम इतनी सी सर्दी में घबरा गए, दुनिया में ऐसे कुछ ऐसे भी लोग हैं जो वर्ष भर बर्फ़ के घरों में रहते हैं, बर्फ़ के घरों में रहते हैं। सभी विद्यार्थी आश्चर्य से एक, एक साथ बोल उठे, बर्फ़ के घरों में? अध्यापक बोले, हाँ, बर्फ़ के घरों में। हमारे देश के उत्तर में एक ऐसा देश है जहाँ वर्ष में मही नौ महीने बर्फ़ जमी रहती है। वहाँ के लोग एस्किमो कहलाते हैं। वे लोग बर्फ़ के घर बनाकर वे बच्चों अब अपन आते हैं अगले पेज पर। वे लोग बर्फ़ का घर बनाकर रहते हैं, जिन्हें इग्लू कहते हैं। घर की बनावट औंधे कटोरे के समान होती है। उसका दरवाज़ा छोटा होता है, उसमें केवल घुटनों के बल ही आ जा सकते हैं। बच्चों, इन घरों को इग्लू कहते हैं। घर की बनावट औंधे कटोरे के समान होती है। इस उसका दरवाज़ा छोटा होता है, जिसमें केवल घुटनों के बल ही आ जा सकते हैं। वहाँ रेडियर नामक एक पशु होता है। एस्किमो लोग उसी का दूध पीते हैं और उसी का मांस खाते हैं, उसकी खाल के कपड़े पहनते हैं। रेडियर बर्फ़ पर गाड़ियाँ खींचते हैं। इन जान इन जानवरों की चर्बी से बर्फ़ से बने मकानों में जलाई जाती है। इन जानवरों की चर्बी बर्फ़ से बने मकानों में जलाई जाती है, जिससे वे अंदर से गर्म रहते हैं। वहाँ नगर, ग्राम या खेत कारखाने नहीं होते। लोग शिकार करके अपना जीवन चलाते हैं। बच्चों, वहाँ नगर, ग्राम, खेत कारखाने नहीं होते हैं। वे लोग शिकार करके अपना जीवन चलाते हैं। जानवरों की हड्डियों से ही वे हथियार, सुइयाँ आदि बनाते हैं। बच्चों, जानवरों की हड्डियों से ही वे लोग हथियार और सुइयाँ बनाते हैं।
कक्षा में सभी विद्यार्थी बड़े ध्यान से अध्यापक की बातें सुन रहे थे। उन्हें बड़ा आश्चर्य हो रहा था। दुनिया में ऐसे ठंडे देश भी हैं जहाँ लोग बर्फ़ के घरों में रहते हैं। अब उन्हें अपनी सर्दी कम लगने लगी थी। बच्चों, ये चैप्टर अपना ख़त्म होता है। अब अपन चलते हैं शब्द ज्ञान और अभ्यास की तरफ। ऊनी, इस शब्द ज्ञान का मतलब है बच्चों मायने। मायने माने अर्थ, शब्दों के अर्थ, मीनिंग। ऊनी, ऊनी ऊन से बने हुए। ऊनी किसको कहते हैं बच्चों? ऊन से बने हुए। कपकपी छूटना, ठंड से ठिठुरना। कपकपी छूटना यानी बच्चों ठंड से ठिठुरना। औंधा, औंधा माने उल्टा। ग्राम माने गांव। ग्राम का अर्थ है बच्चों गांव। कारखाना का अर्थ है बच्चों वह जगह जहां वस्तुएं बनाई जाती हैं। शिकार करना, शिकार करना मतलब जंगली पशुओं को मारना। आश्चर्य माने अचरज। आश्चर्य माने बच्चों अचरज। अब चलते हैं बच्चों अगले पेज की तरफ। अभ्यास, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। नंबर का पे है बच्चों, सभी विद्यार्थी कैसे कपड़े पहने हुए थे? इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। नंबर आ पे सूती, नंबर बा पे ऊनी, नंबर सा पे फरके, नंबर दा पे है इनमें से कोई नहीं। सभी विद्यार्थी कैसे कपड़े पहने हुए थे बच्चों? इसका सही आंसर है बा। नंबर बा, दूसरे नंबर पे जो बा लिख रहा है ऊनी, वो उसका सही आंसर है। इसके आगे अपने को राइट का निशान लगाना है। सभी विद्यार्थी कैसे कपड़े पहने हुए थे? ऊनी। तो ऊनी के आगे अपने को नंबर बा के आगे अपने को राइट का निशान लगाना है। अब चलते हैं बच्चों खा की तरफ। हमारे देश के उत्तर में कैसा देश है? इसके भी बच्चों चार ऑप्शन है। नंबर आ पे सूखा, नंबर बा पे वर्षा युक्त, नंबर सा पे बर्फीला, नंबर दा पे बा व सा दोनों। इसका सही आंसर है बच्चों हमारे देश के उत्तर में कैसा देश है? बर्फीला। नंबर सात पे बर्फीला लिख रहा है, उसके सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। नंबर सात पे बर्फीला, इसके आगे अपने को राइट का निशान लगाना है। नंबर गा पे चलते हैं बच्चों, बर्फीले क्षेत्र में कौन लोग रहते हैं? बर्फीले क्षेत्र में कौन लोग रहते हैं? इसके भी चार आंसर ऑप्शन है बच्चों। नंबर आ पे बद्दू, नंबर बा पे एक्सिमो एस्किमो, नंबर सात पे है बच्चों आदिवासी, नंबर दा पे है इनमें से कोई नहीं। बर्फीले क्षेत्र में कौन लोग रहते हैं बच्चों? एस्किमो रहते हैं। इसका सही आंसर है बा। बा के सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। नंबर गा पे बर्फीले क्षेत्र में कौन लोग रहते हैं? एस्किमो। बा के सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। अब अपन चलते हैं बच्चों घा की तरफ। बर्फ से बने घरों को क्या कहते हैं? इसके भी चार ऑप्शन है बच्चों। बर्फ से बने घरों को क्या कहते हैं? नंबर आ पे बंगला, नंबर बा पे इग्लू, नंबर सा पे शिकारा, नंबर दा पे महल। बर्फ से बनो बने घरों को क्या कहते हैं बच्चों? नंबर बा पे जो इग्लू लिखा है वो सही आंसर है। इसके सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। बर्फ से बने घरों को क्या कहते हैं? इग्लू। नंबर दो पे राइट का निशान लगाना है बा पे।
नंबर अंगा की तरफ़ चलते हैं बच्चों, बर्फ़ के घरों को गर्म कैसे रखा जा सक, रखा जाता है? बर्फ़ के घरों को गर्म कैसे रखा जाता है? इसके भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। जानवरों की चर्बी जलाकर, नंबर आ पे है जानवरों की चर्बी जलाकर, नंबर बा पे है आग जलाकर, नंबर सा पे है हीटर जलाकर, नंबर दा पे है सूर्य की धूप द्वारा। बर्फ़ के घरों को गर्म कैसे रखा जाता है बच्चों? नंबर आ आ वाला सही है। नंबर आ पे लिख रहा है जानवरों की चर्बी जलाकर, जो सही आंसर है इसके सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। बर्फ़ के घरों को गर्म कैसे रखा जाता है? जानवरों की चर्बी जलाकर। नंबर आ के सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। अब चलते हैं बच्चों, पाठ के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर का पे है बच्चों, विद्यालय में चल रही थी। विद्यालय में क्या चल रही थी बच्चों? पढ़ाई। तो पढ़ाई के सामने अपने को जो नंबर का का जो खाली स्थान है बच्चों, उसमें अपने को पढ़ाई लिखना है। विद्यालय में क्या चल रही थी? पढ़ाई। नंबर का के खाली स्थान में अपने को पढ़ाई भरना है। नंबर खा पे है बच्चों, वहाँ के लोग कहलाते हैं। वहाँ के लोग क्या कहलाते हैं बच्चों? एस्किमो। नंबर खा के जो खाली स्थान है उसमें अपने को एस्किमो लिखना भरना है। नंबर खा पे खाली स्थान है उसमें अपने को एस्किमो भरना है। वहाँ के लोग एस्किमो कहलाते हैं। नंबर गा पे आते हैं, मकानों में जानवरों की जलाई जाती है। मकानों में जानवरों की क्या जलाई जाती है बच्चों? चर्बी। नंबर गा के जो खाली स्थान है उसमें अपने को चर्बी लिखना है। नंबर गा पे है मकानों में जानवरों की चर्बी जलाई जाती है। नंबर गा पे चर्बी भरना है। नंबर घा पे चलते हैं बच्चों, वे बर्फ़ का बनाकर रहते थे। वे बर्फ़ का क्या बनाकर रहते थे बच्चों? वे बर्फ़ का मकान बनाकर रहते थे। नंबर घा पे अपने को मकान भरना है। नंबर घा के खाली स्थान में अपने को मकान लिखना है। वे बर्फ़ का मकान बनाकर रहते हैं। अब चलते हैं बच्चों हाँ अथवा नहीं की तरफ। नंबर का पे है एस्किमो बर्फ़ का घर बनाकर रहते हैं, ये सही है बच्चों, इसके आगे अपने को हाँ लिखना है। नंबर का एस्किमो बर्फ़ का घर बनाकर रहते हैं, ये सही है, इसके आगे अपने को हाँ लिखना है। अब अगले पेज की तरफ चलते हैं बच्चों, नंबर खा की तरफ। इग्लू की बनावट वर्गाकार होती है, नहीं, ये गलत है बच्चों, तो इसके आगे अपने को नहीं लिखना है। इग्लू की बनावट वर्गाकार होती है, नहीं, खा के आगे अपने को नहीं लिखना है। नंबर गा पे चलते हैं, एस्किमो कारखानों में काम करते हैं, नहीं, ये गलत है, तो इसके आगे अपने को नहीं लिखना है। नंबर गा के आगे अपने को लिखना है एस्किमो कारखानों में काम करते हैं, नहीं। नंबर घा पे चलते हैं, रेडियर बर्फ पर गाड़ियाँ, गाड़ी खींचते हैं, गाड़ियाँ खींचते हैं, ये सही है बच्चों, तो इसके आगे अपने को हाँ लिखना है। नंबर घा के आगे अपने को हाँ लिखना है, रेडियर बर्फ पर गाड़ियाँ खींचते हैं, हाँ। अब नंबर चार पे चलते हैं बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नम, प्रश्न नंबर एक है बच्चों, नंबर का है, विद्यार्थी मोटे ऊनी कपड़े क्यों पहने हुए थे? प्रश्न नंबर का है बच्चों, विद्यार्थी मोटे ऊनी कपड़े क्यों पहने हुए थे? इसका उत्तर है बच्चों, नंबर का का उत्तर है, तेज सर्दी के कारण विद्यार्थी मोटे ऊनी कपड़े पहने हुए थे। तेज सर्दी थी, इस कारण विद्यार्थी मोटे ऊनी कपड़े पहने हुए थे। प्रश्न नंबर खा है बच्चों, एस्किमो एस्किमो अपने घर किससे बनाते हैं, उसकी बनावट कैसी होती है? एस्किमो अपने घर अपने घर कैसे बनाते हैं और उनकी बनावट कैसी होती है? प्रश्न नंबर खा का उत्तर है बच्चों, एस्किमो अपने घर, अपना घर बर्फ़ से बनाते हैं। एस्किमो अपना घर बच्चों बर्फ़ से बनाते हैं। उनकी बनावट औंधे कटोरे जैसी होती है। एस्किमो अपना घर बर्फ़ से बनाते हैं, उनकी बनावट औंधे कटोरे जैसी होती है। प्रश्न नंबर गा है बच्चों, रेडियर एस्किमो के किन किन कार्यों में काम आता है? प्रश्न नंबर गा है, रेडियर एस्किमो के किन किन कार्यों में काम आता है? प्रश्न नंबर गा का उत्तर है बच्चों, रेडियर का दूध व मांस ये लोग उपयोग में लेते हैं, एस्किमो करते हैं। रेडियर का दूध व मांस का उपयोग एस्किमो करते हैं। एस्किमो गाड़ियाँ खींचने में भी रेडियर का प्रयोग होता है। इसके मांस से घर में चर्बी जलाई, इसके मांस को घर में जला, गर्म जलाया जाता है, जिससे घर को गर्म रखा जा सके। प्रश्न नंबर घ है बच्चों, एस्किमो जानवरों की हड्डियों से क्या क्या बनाते हैं? प्रश्न नंबर घ है, एस्किमो रेडी, रेडियर की हड्डियों से क्या क्या बनाते हैं? एस्किमो इनकी हड्डियों से हथियार व सुइयाँ बनाते हैं। इसका उत्तर है बच्चों नंबर घ का, एस्किमो जानवरों की हड्डियों से हथियार व सुइयाँ बनाते हैं। अब आते हैं बच्चों शब्द बोध की तरफ। प्रत्येक नंबर एक पे है, प्रत्येक वर्ग में एक शब्द उस वर्ग का नहीं है, उस पर गलत का निशान लगाइए। नंबर का, जैसे दूध, पानी, हवा और शरबत, ये इन चारों में से जो इस वर्ग का नहीं है, हवा, हवा उसका नहीं है, तो इसके आगे अपने को गलत का निशान लगाना है। नंबर खा पे चलते हैं, रेडियर, कुत्ता, गाय और लकड़ी, तो ये जो लकड़ी दिया हुआ है इसके आगे अपने को गलत का निशान लगाना है। नंबर गा पे आते हैं, महल, मकान, दुकान, कटोरा, इसमें जो कटोरा दिया गया है उसके आगे अपने को गलत का निशान लगाना है। नंबर दो पे आते हैं, सही शब्द पर सही का चिन्ह लगाइए। नंबर का, पाठशाला, पाठशाला, पठशाला और पाठशाला, इसमें जो नंबर का दिया है पाठशाला, ये सही है। नंबर खा पे है बच्चों, भूगोल, भूगोल, भूगोल और भूगोल, इसका सही आंसर है खा पहले वाला भूगोल, इसके आगे अपने को राइट का निशान लगाना है। नंबर गा पे आते हैं बच्चों, शिक्षक, शिक्षक, शिक्षिक, शिक्षिक, इसका सही आंसर है बच्चों पहले वाला शिक्षक, इसके सामने अपने को राइट का निशान लगाना है। नंबर घा पे आते हैं, एस्किमो, एस्कमो, एस्कीमो, एस्कीमो, एस्किमो, एस्किमो जो दूसरा वाला है जो सही है, इसके आगे अपने को राइट का निशान लगाना है। व्याकरण बोध, समझिए और लिखिए। इसमें बच्चों एक वचन और दो वचन दिए गए। ठंडा, ठंडा को क्या लिखेंगे अपन? ठंडे। हड्डी को लिखेंगे हड्डियाँ। हड्डी एक है तो उसको हड्डी लिखेंगे और एक से ज़्यादा है तो उसको हड्डियाँ लिखेंगे। अब आते हैं बच्चों अगले पेज की तरफ। मोटा, मोटा को अपन मोटे लिखेंगे, मोटा को मोटे लिखेंगे। सवेरा, सवेरा को लिखेंगे सवेरे। सीधा को लिखेंगे सीधे। सुई को लिखेंगे बच्चों सुइयाँ। सर्दी को लिखेंगे सर्दियाँ। कटोरी को लिखेंगे कटोरियाँ। नंबर दो पे आते हैं बच्चों, शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए। नंबर का पे है बर्फ के घरों में रहने वाले लोग एस्किमो। इसके आगे अपने को एस्किमो लिखना है। सही शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए। बर्फ के घरों में रहने वाले लोगों को क्या कहते हैं बच्चों? एस्किमो। तो नंबर का के सामने अपने को एस्किमो लिखना है। नंबर खा पे आते हैं वन में रहने वाले लोग वन मानुष, वनवासी। इसके सामने अपने को वन मानुष लिखना है। नंबर गा पे आते हैं भारत में रहने वाले लोग, भारत में रहने वाले लोगों को क्या कहते हैं बच्चों? भारतीय। तो इसके आगे अपने को भारतीय लिखना है। भारत में रहने वाले लोगों को भारतीय कहते हैं। तो नंबर गा के आगे अपने को भारतीय लिखना है। नंबर घा पे चलते हैं। चीन में रहने वाले लोगों को चीनी कहते हैं, चाइनीज। चीन में रहने वाले लोगों को चीनी कहते हैं। इसी के साथ बच्चों अपना ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। इस चैप्टर को आप दोबारा पढ़िए और इसके प्रश्नोत्तर खाली स्थान सही गलत को आप याद कीजिए। इसी के साथ अपना ये चैप्टर ख़त्म होता है बच्चों। तब तक के लिए बाय बाय।
खाना खा लो।
बस खाइए आप।
कोई दिक्कत तो नहीं है?
नहीं नहीं, कोई दिक्कत होगी तो आप लोग है ना। मैम बंद तो हो ही नहीं रहा ये। मैम ये बंद तो हो ही नहीं रहा, किधर से कर बंद नहीं हो रहा ये, कैसे नहीं हो रही, बंद ही नहीं हो रहा।
क्या? सेव हो गई? क्या बंद हो गई?